सावन महले की पहली सुंबारी कई परिवारों के लिए मनहूस साबित हुआ गंगा सनान करने के दौरान सुल्तान गंज के उत्तर वहानी गंगा टट पर डूबने से तीन यूबकों की मौत हो गई जिसमें एक यूबक सौरब कुमार का सव ब्रामत कर लिया गया है डूबे हुए दो यूबकों के सव की तलास अभी जारी है घटना सुल्तान गंज के जहाज घाट की है तीनों यूबक भागलपूर के नाथ नगर के बिभिन इलाकों के रहने वाले थे डूबे यूबकों में नाथ नगर के साहिब मजनिवासी बिजय मंडल का 18 वर्षिय पुत्र सौरब कुमार कैलास चौधरी का 15 वर्सिय पुत्र मुकेश कुमार और उमेश सह का 16 वर्सिय पुत्र राहुल कुमार सामिल है जो नाथ नगर पासी टोला का रहने वाला था घटना के बारे में बताया जा रहा है कि तीनो यूबक पहली सुंबारी को गंगा असनान और जल भरकर सुल्तान गंज के पवित्र उत्तरवानी गंगा टट से नाथ नगर इस्तित परसिद्ध मनोस कामना नाथ मंदिर में पूजा अर्चना करते मिली जानकारी के अनुसार तीनो यूबक रात में ही सुल्तान गंज पहुँचे और आज एहले सुबा तीनो गंगा असनान करने के लिए गंगा में उत्रे और गंगा असनान करने के दौलान तीनो गंगा के तेज बहाव के कारण डूब गए फिलाल तीनों के परिजन गंगा घाट पर पहुंचे जहां परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है SDRP की टीम घटना अस्थन पर पहुंच कर सब की खोजबीन कर रही है वहीं मौके पर सुल्तानगंज थाना पुलीस कैम्प कर रही है इसे हम सुल्तानगंज प्रसासन की लापरवाही के कारण हुई घटना कह सकते हैं क्योंकि जब स्रावनी, मेला और गंगा जल भरने पर जिला प्रसासन को दौला पूरी तरह से रोक लगा दी गई है तो सद्धालों के गंगा असनान रोकने को लेकर घट पर पुलीस की तैनाती क्यों नहीं की गई थी घट जो खतरनाक है उसे चिन्हित कर वहां पोस्टर बैनर क्यों नहीं लगाया गया था जबकि परती वर्स खतरनाग घट को चिन्हित किया जाता था बैरेकेडिंग की जाती थी जो इस वर्स नहीं हो पाया है जगदीसपूर थाना से महज 200 मीटर दूर एक अस्थानिय पत्रकार के घर और दुकान में ताबर तोड च्छापा मारी कर 250 गराम गांजा और दो बोतल सराब बरामत करने में जगदीसपूर पुलीस ने सफलता पाई है प्राप्त जानकारी के अनुसार जगदीसपूर थाना में पदस्थापित प्रसिच्छो डियसपी साथानाधिच बिपिन बिहारी ने गुप्ट सूचना क्याधार पर अस्थानिय पत्रकार दयानंदी यादब के सुरियान्स होटल पर दबिजदी और गहन च्छानबीन की जिसमें उनके रेश्टूरेंट से दो सो पचास गराम गांजा यों पचास एमल के दो बोतल सराब की बरामदगी करने की बात कही वहीं उनके मकान मालिक संभू महलदार के दुकान से देशी महुआ सराब के साथ पाउच भी बरामद हुए हैं इस संदर्में पद्रकार द्यानंद यादब ने कहा कि यह सब कारवाई विद्वे से की गई है थाना ध्यच के नैथित्तों में थाना च् Core में कई बार गलत काम हुआ है अपने अखवार में छापने के कारन गलत तरीके से मुझे फसाया जा रहा है थाना प्रसासन की मिली भगत से बालू का अवे दिखनन और विक्री होती है सराप पिने वालों को थाना लाकर छोड़ दिया जाता है इस संदर्म में सूचना के अधिकार के तहत जानकारे भी मांगी इन ही बातों से तिल मिला कर थाना धच ने फसाने की योजना बनाई और मेरे रेश्टूरेंट को सील कर दिया उड़ने वर्य अधिकारियों से गुभार लगाई है अगर सचमुच में कुछ भी आपतिजनक चीज बरामद हुई है तो पुलीस प्रसासन उसे विडियो दिखाए और मेरे रेश्टूरेंट में लगे सीसी टीवी कैमरे की जाच की जाए ताकि सचाई सामने आ सके बहराल मजिस्टेर तरून केसरी के नेत्रितों में सुर्यान से रेश्टूरेंट एवं ठंडे की दुकान को सील कर दिया गया है संभू महलदार जराम पासवान एवं रौसन कुमार को गिरहपतार कर जेल भेज दिया गया है एक बुक्त सुचना मिला था कि जगिस्टूर बाजा रास्ते के संभू महलदार के मकान ने है उसमें अवाई सराव बड़ी मात्रा में पिक रहा है फिर पेले हमने जो सामने में सुर्यांस रेस्टूरेंट पर कर जगिस्टूर ब कर दो बड़ी मंदर के रास्ते में उसका मकान उत्र साइड मों देखते ही दुकान दर अंदर की तर बाज दो गोगाई जह जब देखते ही मोर भंगिया के मनाई दे हो भोले नाथ मोर जोगिया के मनाई दे की गीत से पूरा सुल्तान गंज गुंज रहा है बोल बम के जैकारों से पूरा अजगेवी नाथ छेत्रे गुंज आयमान हो रहा है सावन के पहले सुमबारी को लेकर सुल्तान गंज के अजगेवी नाथ गंगा घाट पर बड़ी संख्या में सिव भक्तों की भीड उमर पड़ी ऐसी माननेता है कि आज के दिन गंगा असनान कर भगवान सिव को जलाभी सेक करने से सारी मनोकामना पूर्ण होती है जिसको लेकर सिव भक्त अजगेवी नाथ मंदिर पहुँच कर गंगा असनान कर सिव की पूजा अर्चना करते दिखे इसको लेकर अस्थानिय पुलीस प्रसासन के दुड़ा चौकसी बरतते हुए सुरक्षा का पुक्ता इंतिजाम किया गया था मंदिर प्रांगन वगंगा घाट जाने वाले रास्तों को कोरोना महमारी के चलते सील कर दिया गया था फिर भी कोरोना परास्था भारी दिखी और सिव भक्तों ने गंगा असनान कर सिव की पूजा अर्चना की और बाबा भोलेनाथ के जैकारों से पूराज गेविनाथ मंदिर परी सर गुंजाय मान रहा संक्रमन के भीच सावन की पहली सुम्बारी को लेकर लोगों में काफी उत्साह देखा गया राज सरकार और जिला प्रसासन के द्वारा एक और जहां संक्रमन से बचाब को लेकर पूरे देश के मंदिरों और सिवालेों को बंद रखा गया है वहीं भागलपूर जिले के विभिन गंगा ठटो पर लोग आस्था की डूप की लगाने के बाद विभिन सिव मंदिरों और सिवालेों के मुख दरवाजे पर ही गंगा जल चड़ाते और पूजा अरचना करते दिखे भागलपूर का परसिद्य बुडानाथ मंदिर, भूतनाथ मंदिर, दुधिस्वरनाथ मंदिर और सिवसक्ती मंदिर के दरवाजे पर ही पूजा अरचना कर भगवान भोलेनाथ से सुख संब्रदी के साथ साथ दुनिया में फैले कोर्णा की समापती को लेकर भगवान से अराधना करते दिखे और वे लोग गेट तोड़कर बाबा के दर्सन और पूजा करने लगे हलाकि मजिस्टेट के रूप में वहाँ परखंड सहकारिता पतादिकारी गौतम कुमार की डिवटी लगाई गई थी लेकिन वे अनुपस्थित रहे जिसकारन लोगों का आवागमन बना रहा इस बाबत गौतम कुमार ने कहा कि उनके बच्चे की तबियत खराब होने की वज़ा से वो समय पर नहीं पहुँच सके वहीं भीर बढ़ता दे कायोजन समीति ने प्रसासन को सूचना दी पूलीस पहुँची और मंदिर को बंद कर आया गया इन सब के बाबजूद घर से निकले लोग मंदिर जब पहुँच गए थे तो मंदिर का परिभ्रहमन भी किया और गेट बंद होने करन गेट पर ही पूजा अर्चना करने लगे तथा पूजारी भी बाहर ही पूजा कराने लगे अस्थानी अस्तर पर लगने वाले मेले में आसपास की दुकानदार भी पहुँचे थे और उन लोगों की दुकाने सजी रही वहीं प्रसासन का कहना था कि मंदिर बंद करने का आदेश है ना की परिसर बंद करने का आदेश कुल मिलाकर मंदिर बंद रहने से अनेक स्रधालू निरास हुए और महाल समान होने की प्रातना कर वापस लोट गए लाइन्स कलबो भागलपूर सिल्क सिष्टी का स्थापना दिवस और नए पदाधिकारियों का सपध गरहन समारो कायोजन किया गया इस कारिक्रम के मुख्यतिती के रूप में जिलापाल लाइन्स नमरता सिंग मोती माती सेवा स्थन के तरश्टी अतुल कुमार धांडानिया भारत विकास परिस्ट के अध्यच डॉक्टर धन कुमार संथालिया एवं लाइन्स बिनोध अगरवाल ने संयुक्त रूप से कारिक्रम का प्रारम गनिस वंदना दोरा किया गया सचीव लाइन्स संजे कुमार ने विगत वर्स कलब के दोरा किये गए सेवाकारियों का विस्तार से जानकारी सदन को दिया साथी कलब के दोरा स्थाई प्रकल्प रूप में नया बाजार स्थित लाइन मोती मगरीज चाइल्ड रेहबिलिटेशन सेंटर सेल में किये जा रहे कारियों के बारे में बताया गया अध्यच नवनीत सराप ने कोवीड कारेकाल में कलम के दोरा किये गए कारियों पर परकाश जाला मुख्यती थी लाइनस नमरता सिंग ने भावी योजनाओ की जानकारी दी वर्ष 2021-22 के लिए अध्यच लाइनस विसाखाजैन सचीव लाइनस संभू भगत को साध्यच लाइनस संजीता सहा एवं पूरे टीम को सफदी लाई गई धन्यवाद गयापन लाइनस पूर्या खंडेलवाल ने किया कारिकर्ण मसंचालन लाइनस संजैलाट एवं लाइनस परनव संचीत ने संउत रूप से किया